ट्रेन से यात्रा करने कि लिए ओनलाइन टिकेट की बुकिंग में अब परिशानी नहीं होगी इसके लिए नई वेबसाइट तयार की गई है एक मिनट में इस वेबसाइट से 10,000 यात्रा टिक टोकी बुकिंग की जा सकते गी फिलहाल एक मिनिट में पिचचतर सो टिकेट की बुकिंग होती है वीरवार को केंद्रिय रेल मंत्री प्यूश गोईल इस नई वेबसाइट को लॉंच करेंगे रेल मंत्राल्या का कहना है कि इंडियन रेलवे कैटरिंग और टूरिजम कॉर्पोरेशन यानि आयार सीटी सी की के वेबसाइट और एप के अपग्रेड होने से यात्री पहले के मुकाबले ज्यादा तेजी से टिकेट बुकिंग कर सकेंगे इस वेबसाइट से यात्रियों की खानपान समेत अन्य सुविधा भी जोड़ दी गई है केंद्रिय रेल मंत्री ने ब्यान जारीकर कहा कि आयार सीटी सी की वेबसाइट अपग्रेडिशन से टिकेट बुकिंग की स्पीड बढ़ जाएगी मनपसंद खाना भी यात्री इस वेबसाइट से बुक कर सकेंगे लेकने हैं कि IRCTC की साइट पर ज्यादा दबाव बरता था तो बराबर हैंग हो जाता था ततकाल वेबुकिंग शुरू होने के साथ ही वेब साइट स्लो हो जाती थी जिस वज़ा से टिकेट की बुकिंग नहीं हो पाती थी इसी समस्या का समधान निकाला गया है ताकि आसानी से ओनलाइन टिकेट की बुकिंग संभफ हो सके आर्टिफिशल इंटेलिजन्स पर आधारित दिशा चैट बुड़ पर भी विशेश सुविधा मिलेगी इसमें ट्रेन कैंसलेशन टिकेट की बुकिंग कैटरिंग समेथ कई सवालों का जवाब यातरियों को मिलेगा IRCTC एक नया पोस्ट पेड पेमेंट आप्शन भी वेबसाइट पर देगा वेबसाइट पर टिकेट बुक करके भुकतान बाद में भी किया जा सकेगा अरक्षित वत अतकाल दोनों टिकेट की बुकिंग के लिए यह सुविधा दी जाएगी ब्यूरी रिपोर्ट सच कहो